आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे परीक्षा फॉर्म और परीक्षा से रिलेटेड जानकारी। जी हाँ, जेपी यूनिवर्सिटी के जितने भी छात्र सत्रह दो हज़ार बीस पार्ट थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, तो पार्ट थर्ड ईयर में एग्ज़ाम फॉर्म कैसे होगा आपका, इस वीडियो में ये भी बताएंगे कितने तारीख से होगा, साथ ही साथ ये भी बताएंगे आपका परीक्षा कब से होगा। ठीक है, परीक्षा को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट्स क्वेश्चन कर रहे हैं कि सर परीक्षा कब से होगा, परीक्षा फॉर्म का डेट तो जारी हो चुका है लेकिन परीक्षा कब से होगा इसके बारे में भी बता दीजिए। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे परीक्षा कब से होगा और साथ ही साथ परीक्षा फॉर्म कैसे होगा। तो चलिए जान लेते हैं, वीडियो को शुरू करते हैं, पूरा अंत तक वीडियो को देखिएगा। आप सभी स्टूडेंट्स से रिक्वेस्ट है वीडियो को थोड़ा सा भी आगे पीछे भगाकर मत देखिएगा। तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है कि अभी दो दिन पहले एक न्यू नोटिस जारी हुआ था जेपी यूनिवर्सिटी की तरफ से परीक्षा फॉर्म से रिलेटेड सत्रह दो हज़ार बीस पार्ट थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों पार्ट थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स ने बहुत सारे क्वेश्चन किए थे, तो जिसमें आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि अगर पार्ट टू का अगर आपका किसी भी कारण रिजल्ट पेंडिंग में है और आपका रिजल्ट शो नहीं हुआ है तो पार्ट टू का आपका मार्कशीट मिला होगा, आप लोग पार्ट टू के मार्कशीट से आप लोग अपना अंक पत्र देख सकते हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखें सभी छात्र। दूसरी बात, आप लोग ये ध्यान रखें कि अगर जिनका पार्ट वन जो है, मान लीजिए पार्ट वन अगर क्लियर नहीं है और सोच रहे हैं कि पार्ट वन क्लियर ना होने की वजह से हम पार्ट थर्ड ईयर में मतलब परीक्षा फॉर्म भर दें, तो ऐसा नहीं हो सकता, आप नहीं भर सकते हैं। ठीक है, ध्यान से सुन लीजिए। उसके बाद मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा सभी छात्रों से कि आप लोगों का परीक्षा फॉर्म जो है डेट सात अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, चलिए मैं नोटिस पर चलता हूँ और आपको दिखा। दोस्तों ये है उसका नोटिस जो आप लोगों को पता है कि निकल कर आया हुआ था। इस वीडियो में मैं इस नोटिस के मुताबिक भी बताऊंगा आपका परीक्षा कब से होगा। ठीक है, सबसे पहले जान लेते हैं परीक्षा फॉर्म के बारे में। यहाँ पर देखिए बताया जा रहा है, सेशन देख लीजिए सत्रह बीस थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स की बात कर रहे हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए सात जुलाई से तेरह जुलाई तक जो है परीक्षा फॉर्म आप लोगों का भरा जाएगा। सात जुलाई से शुरू हो जाएगा और तेरह जुलाई तक चलेगा। इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा परीक्षा फॉर्म में, ये भी जानकारी मैं आपको दे दूंगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले तो जान लीजिए कि परीक्षा फॉर्म के लिए पैसा कितना लगता है। जैसे कि आप पैसे की बात करें तो सामान्य कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं तो चार सौ पैंसठ लगेगा, बाकी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं तो चार सौ नब्बे लगेगा। सामान्य कैटेगरी यानी एस सी एस टी ये सब जो ई टी सी ये सब जो आते हैं सामान्य कैटेगरी में, ये सब का इन लोगों का लगेगा चार सौ पैंसठ रुपये, और जो बाकी सब बाकी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उन लोगों का लगेगा चार सौ नब्बे रुपये। ओके, अब देखिए दोस्तों यहाँ पर समझ लीजिए एक डेट और रखा हुआ है, इसमें समझना है आप लोगों को।
जैसे कि अगर मान लीजिए तेरह तारीख को आप लोग परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाते हैं और किसी भी कारण, कोई भी कारण से अगर आप छूट जाते हैं तो आपको चौदह तारीख से लेकर सत्रह तारीख तक भी परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। पर इसके लिए आपको दो सौ रुपये एक्स्ट्रा चार्ज लगेगा। यहाँ पर देख सकते हैं दो सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना होगा विलंब शुल्क, जिसे हम कहते हैं विलंब शुल्क। अगर आप देरी करते हो तो छात्र द्वारा यूनिवर्सिटी को दो सौ रुपये अलग से चार्ज देना होगा, तभी आप सत्रह तारीख तक भर सकते हो, ठीक है। तो यह थी आपको खबर बताने की पूरी जानकारी। अब चलिए जान लेते हैं डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेगा। परीक्षा पत्र के साथ प्रथम प्रथम द्वितीय खंड के परीक्षा अंक, जी हाँ, द्वितीय प्रथम और द्वितीय खंड के जैसे कि अंक, जैसे कि रिजल्ट लगेगा। अगर आपके पास मार्कशीट मिला ही होगा, मार्कशीट में अपना मार्क्स पूरा देख लीजिएगा। उसके बाद आपका प्रवेश पत्र लगेगा, यानी एडमिट कार्ड, और विश्वविद्यालय पंजीयन पर पंजीयन प्रमाण पत्र, पंजीयन प्रमाण पत्र आपके पास होगा तो विश्वविद्यालय द्वारा जो मिलता है आप लोगों को याद होगा, रजिस्ट्रेशन जिसे हम कहते हैं, पार्ट वन में जब हम पार्ट वन जब हम रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उसे पंजीयन पत्र कहते हैं। तो पंजीयन पत्र आप लोगों के पास होगा, ठीक है, वो लगेगा। उसके बाद आप लोगों का यही सब कागजात लगेगा। उसके बाद आपका कोई कुछ नहीं लगना है, ठीक है, यही इतना ही डॉक्यूमेंट लगेगा। उसके बाद आप देखिए, बता देता हूँ मैं आपको, आपका परीक्षा कब से होगा ये जानना बहुत ज़रूरी है, ठीक है, छात्रों के लिए। तो छात्रों को मैं बता दूं कि परीक्षा फॉर्म जो है ऑनलाइन भरा जाएगा। ऑनलाइन जाकर आप किसी भी दुकान पर जाकर, साइबर कैफ़ यानी किसी भी वसुधा केंद्र या किसी भी दुकान पर जाकर ऑनलाइन भरवा सकते हैं, ओके। उसके बाद मैं बता देता हूं आपको, परीक्षा जो है आप लोगों का अगस्त में होगा। क्या सुना आप लोगों ने? परीक्षा अगस्त में होगा, ठीक है। ये परीक्षा फॉर्म कंप्लीट होने के बाद परीक्षा अगस्त में होगा आप सभी छात्रों का। तो आप लोग सभी स्टूडेंट्स को वीडियो शेयर कर दीजिए। अगस्त में कब होगा इसके लिए अभी कोई डेट डेट फाइनल नहीं किया गया है, मतलब अगस्त के सेकेंड वीक में परीक्षा का रूटीन जारी कर दिया जाएगा। तो अगस्त के पर अगस्त के सेकेंड वीक में जो है परीक्षा का रूटीन जारी होगा, उसके एक हफ्ता पहले एडमिट कार्ड जारी हो जाएगा। तो आप लोग सभी छात्र वीडियो को शेयर करिए, लाइक करिए और चैनल पर न्यू है तो Subscribe कर लीजिए कि आने वाली पूरी जानकारी आपको इसी तरह मिलता रहे। हालांकि जो छात्रों का क्वेश्चन था वो मैंने इस वीडियो में क्लियर कर दिया। नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे बहुत जल्द, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय वंदे मातरम।